हेलो एब्रिवन वेलकम टू डीचि टीचर्स अकेडमी तो आज हम बात करने वाले हैं सोशोलोजी के यूनिट वन सोशोलोजिकल थिओरी के अंदर कौन सा चैप्टर है क्लासिकल सोशोलोजिकल ट्रडिशन्स में जो सबसे पहले ठिंकर है हमारी क्लासिकल ठिंकर में इमाईल करेंगे और इन्होंने कौन कौन सी थियोरी दी हैं उनके बारे में बात करेंगे और इनका शोषोलोजी में क्या परस्पेक्टिव रहा है इसके बारे मिन बात करते हैं तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा शुरू से एंड तर अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अगे बढ़ते हैं देखते हैं कि email तर्खायम के बारे में क्या दिया गया इस टॉपिक में तो है जो है एक फ्रेंट सोचोलोजिस्ट है आप देख सकते हैं लिखा ब्यूस में फ्रेंट सोचोलोजिस्ट है और इनका जन्म हुआ था 15 अपरेल 1858 में इनका जन्व गुआ था और 1997 को इनकी मृत्ति हो गई थी ठीक है और इन्होंने एक अपनी कम उम्र में भी काफी जादा योगदान दिया है सोसलोजी में और जिनके योगदान को हम पढ़ेंगे यहाँ पर तो इन्हें True Father of Sociology भी कहा जाता है किनको इमाइल डर्खाइम को और Academic Father of Sociology के नाम से भी जाना जाता है और इमाइल डर्खाइम जो है एक Macro Thinker है अब Macro Thinker क्या होता है मतलब एक ऐसा Thinker जो Society को as a whole देखता है ठीक है उसमें Individuals क्या है कौन है इसके बारे में बात नहीं करता है ठीक है पूरी Society कैसे function करती है किस तरह से एक दूसरे से जुड़ी हुई है और किस तरह से एक दूसरे पर Interdependent है Interconnected है इस पर बात करते हैं वो होते हैं हमारे Macro Thinkers ठीक है Next है यह एक funks list भी है कौन है funks list है funks list यानि वो होते हैं जो समस्ते हैं कि society में हर चीज के पीछे और चीज का एक function है कोई भी चीज जो इस दुनिया में है वो उस चीज के पीछे अपना एक function है उसका भी एक अपना प्रकार है जिससे वो society में अपना एक योगदान भी दे रहा है ठीक है तो milder time जो है हमारे funks list भी कहे जाते हैं और macro thinker भी है और synthetic school से blog करते हैं यह जितने भी point दिये गए इस वीडियो में बहुत ही important है आप यह मत सोचिए कि इस वीडियो में कुछ भी हमें skip करना है skip मत कीजिए क्योंकि मैंने already बहुत कम ही content इसमें लिखा हुआ है जिससे कि quality based content दिया गया है इसमें तो आप एक भी चीज को miss मत करना तो यह milder time जो है synthetic school से blog करते हैं और इन्होंने because इनको जो macro thinker भी कहा जाता है और academic father of sociology भी कहा जाता क्योंकि created the first academic discipline of sociology because he created the first academic discipline of sociology ठीक है next क्या है देखते हैं next slide में देखिए दो टाइप के thinkers होते हैं अभी मैंने बात की ना एक होते हैं macro thinker या एक होते हैं micro thinker ठीक है macro thinker वो होते हैं जो society को as a whole समझने कोशिस करते हैं और micro thinkers वो होते हैं जो society में हर एक individuals की important उसकी अपनी एक समझ उसका अपना एक opinion उन सभी चीज़ों को देखता है वो होता है मारा micro thinker यानि कि जो हर एक individual की बारे मैं सोच रहा है macro thinker macro याद रखिए macro बोला है मैंने ठीक है macro thinkers वो होते हैं जो society को as a whole देखते हैं कि पूरी society कैसे work करती है क्या function है किस तरह से society आगे बढ़ रही है किस तरह से society में evolution यानि कि हर एक generation से generation में क्या चीज़े ट्रांसफर हो रहे हैं पूरी एक as a whole समझने कोशिस करते हैं वो हमा society को importance दी जाती है macro thinkers में ठीक है Macro thinkers जो होते हैся society इस समिप्राइमरी और सपर- इंडिविजयल जो इनिविजल द्होते हैं नहीं micro thinkers तो वो society को secondary समझते हैं और macro जो होते हैं इंडिविजयल को secondary समझते है प्राइमरी स मसते हैं society को ठीक है इतना समझ में आ गया होगा आपको जैसे कि आपको बताती हूं मैं यहाँ पर क्या है कि जैसे एक बच्चा है वो उसने 12th का एक्जाम दिया अपना अब 12th के एक्जाम के बाद उसे उसके पास बहुत सारे options होते हैं कि उसे करना क्या है आखिर IIT करना है य नीट की preparation करना है या उसे bank की preparation करना है SSE की preparation करना है या एक simple graduation करना है बीटेक करना है या बहुत सारे options उसके पास होते हैं ठीक है काई बार क्या होता है हमारी लेकिन हम उस बच्चे की बच्चे के नजरिये से नहीं देखते हैं कि आखिर उस बच्चे को क्या करना है उसे ए एक painter बनना हो वो सकता उसे एक fashion designer बनना हो कुछ भी लेकिन हम क्या देखते है society के perspective जो society हमें बताती है ना कि नहीं भई IS बनेगा बच्चा नहीं IIT करेगा इसको तो NEET के exam देकर एक doctor ही बनना चाहिए यह चीज़े होती ना society हमारे उपर जो थोप रही है ठीके ना तो यहां पर क्या है society को importance होती है ना कि इंडिवीजल की इंडिवीजल यहां पर क्या होगा एक secondary पार्ट होगा है ठीके है समझ सकते हैं ठीके हमें डर्खाइम के कौन-कौन से थियोरी इसको पढ़ना होगा यह यहां पर देखना पड़ेगा हमें सबसे पहले पढ़ना होगा division of labor के बारे में जो social fact की थियोरी दिये है डर्खाइम ने उसके बारे में theory of society बहुत important theory है इनकी theory of society 1897 में आई थिंक आई थी यह ठीक है पब्लिश होई थी यह theory उनकी और theory of religion इन चीजों के बारे में आगे पढ़ना होगा और इस वीडियो में हम बात करेंगे division of labor के बारे में यानि की labor का बटवारा यानि काम का बटवारा ठीक है जैसे कि आप अपने एक घर से ही समझ सकते हैं आपके घर में आपकी मदर होंगी आपके फादर होंगे आपके भाई भेन siblings होंगे तो उनकी बीच में भी काम बटा हुआ होगा जैसे कि एक typical family कम सोच सकते हैं माली जी आ आपके फादर होंगे वो बाहर जाकर काम करेंगे और आपके जो siblings होंगे वो हो सकता है पढ़ाई करें और घर के छोटे मोटे कामों में हाथ भी बटा है ठीक है एक typical family के बारे में हम इसको समझ सकते हैं मतलब का बटवारा हो जाता है ठीक है तो सबसे पहले जो division of labor का concept आता है वो इमेल डर्खाइम की famous book है division of labor in society जो की book आई थी 1893 में सबसे पहले major book है इनकी publish हुई थी जो की जिसकी theme है relationship between individual and society और the collectivity ठीक है अब theme सही समय सकते हैं एक ऐसा relationship जो individual एक व्यक्ति और एक society के बीच में हो collectivity के लिए यानि की चोड़ने के लिए ठीक है integration के लिए चोड़ने के लिए next देखते हैं कि क्या दिया गया point तो first time to dual का concept आया था Adam Smith ने economy में बात की थी economy में कॉंसेप्ट आया था डियोल का जिसमें लेवर की बटवारी के लिए बात की गई थी लेकिन डर्खाइम एक ऐसे सोचलोजिस रहे हैं जिनोंने और अधर सब्जेक्ट्स दे कुछ ना कुछ लेकर सोचलोजी में डालाया है ठीक है तो इसी लिए डर्खाइम ने जो ड डियोल है बोल रहे हैं इसको ठीक है याद रखिए कि डिवीजन अफ लेवर को शौट में डियोल बोल सकते हैं यहां पर तो डर्खाइम जो है डियोल का कॉंसेप्ट लेकर आये थे शोचलोजी में न्यू इंटरनेशनल डिवीजन ओफ लेवर जो एक बुक है आई है वो कॉंसेप्ट दिया है उसको बोलते हैं डिवीजन ओफ लेवर इन ससाइटी डिवीजन ओफ लेवर इन ससाइटी ठीक है और न्यू इंटरनेशनल डिवीजन ओफ लेवर जो बुक आई है वो फ्रवेल की बुक है तो splitting of activities of because of specialization की वजए से जो activities का बटवारा होता है वो इस समय होता है डिवीजन ओफ लेवर की वजए से यह काम का बटवारा निक दीख सकते हैं क्या लिखा है डिवीजन ओफ लेवर के बारें बात करते हैं रखा हैं डिवीजन ओफ लेवर as a fact आगे पढ़ेंगे हम कि डिवीजन ओफ लेवर को एक fact की रूप में उन्होंने कैसे बताया है जैसे कि हम समझ सकते हैं कि हमारे पुराने समय में चाहें देखा जाएं जब कास्ट सिस्टम हुआ करता था तो कास्ट सिस्टम में भी जैसे कि छत्रियाज, वैश्या, शुद्राज या फिर ब्रामिन्स इन सभी के अपने अपने काम के बटवारे हुए करते थे डिवीजन ओफ लेवर तब भी होता था, ऐसा नहीं कि डिवीजन ओफ लेवर आज का कोई concept है, अगर देखा जाएं NCN टाइम में, तब भी कार सिस्टम हुआ करता था, जो ब्रामन छत्रिया वैशा शूदास में काम का बटवारा करते थे, और हमारी family में भी अगर हम अभी के स्थर पर होती है, यानि कि डिवीजन ओफ लेवर वहां भी देखने को मिलता है, ठीक है, सिंपल सब्दों में काम का बटवारा, नेक्स्ट क्या है, कि वी कें सीट इवल इन ओवर family, जैसे कि वही बाली बात हो गई, जो मैंने आपको भी example दिया था, कि आपकी मदर का रोल क कोई और कर रहा होगा, तो वह family में भी हमें division of labor देखने को मिलता है, आपकी मदर खाना बना रही होंगी, आपके लिए आपके फादर जो है, आपके लिए काम करके कुछ कमा कर ला रहे होंगे, बच्चे या siblings जोंगे वहां बढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है, तो सब के टेकनिकल डिवीजन ओफ लेवर जैसे समझ सकते हैं, लोग अपने अपने काम कर रहे हैं, अग्रेडियन कल्चर यानि की खेती वाड़ी कोई और कर रहा है, इंडरस्ट्री में मैनुफेक्चरिंग कोई और कर रहा है, उसको कंजम्चन यानि की खरीद कोई और रहा है, तो ये एक टेकनिकल डिवीजन ओफ लेवर होगे, नॉर्मली, ठीक है, शेक्श्वल डिवीजन ओफ लेवर जैसे की फीमेल कुछ और कर रही है, मेल वर्कर कुछ और अपना काम कर रहे है, तो सोसल सॉलिडाइटी एक नया वर्ड आया है, हमारे सामने समा सकते हैं, इसको पहल ये सोसाइटी हमारी, ठीक है, तो इसको जानने के लिए सबसे पहले डर्खायम में जो है, दो तरह की बात बोली, एक बोली उन्होंने हम अभी प्रिजेंट टाइम को देखकर ये नहीं बता सकते हैं, कि आखिर सुसाइटी में एक तक कैसे हैं, लोग एक दूसे से आखिर चुड़े हुए कैसे हैं, ये प्रिजेंट टाइम में हम देखकर नहीं बता सकते हैं, उसके लिए हमें पहले एंसीन टाइम में जाना होगा और देखना पड़ेगा लोग कैसे रहती थे और तब सोसल सॉलिडारिटी यानि की सोसाइटी एक साथ कैसे बंदी होई थी, तो इसको देखने के लिए दरखाय में दो टाइप की सॉलिडारिटी की बारे में बात किये, एक तो बात किये है, मेकेनिकल सॉलिडारिटी और दूसरी बात किये है, और दूसरी बात किये है, और दूसरी बात किये है, और उन्होंने सॉलिडारिटी के बारे में इसके बारे मे क्या बताया है ये देखते हैं primitive society में क्या था held together by mechanical solidarity based likeness norms values मतलब कि जो पुराने समय में था लोगों के बीच बहुत जादा similarities हुआ करती थी लोग एक जैसे थे इसलिए उनके बीच इतने जादा काम का बटवारा नहीं था जितना आज के समय में है division of level ठीक है ना क्योंकि लोगों के बीच बहुत जादा likeness थी उनकी norms values बहुत जादा एक जैसी थी इस वज़ाए से अब जैसे की caste system traditional system, sati system, कुर्बानी personal relationships होते हैं जैसे हम समझ सकते हैं जैसे लोग society के लिए society में एक जैसे ही हो रहा है माली जै कोई एक कोई एक जैसे की हमारी sati system, sati प्रथा हुआ करती थी उस समय में या जो कुर्बानिया दे जाती थी ये इस तरह की जो चीजे होती थी पुराने समय में वो society से ही होती थी क्योंकि सब कुछ एक जैसे ही था इस वज़े से लोग अगर खुद के लिए उगा रहे हैं कोई चीज तो खुदी कंजम्शन कर रहे हैं उसका ठीक है ना उसमें बहुत जाजा ऐसा नहीं था कि जैसे की आज के समय में हैं कि आज खेती कोई और कर रहा है उसका एक बड़ा बायर जो होगा वो कोई और होगा एक छोटा बायर वो कोई और होगा फिर वहां से कंजम्शन हम कर रहे हैं वो कोई और है ठीक है इस तरह का मटवारा नहीं बना हुआ था पहले की समय में लोग सिंपल छोटी सी सुर्साइटी में रह रहे हैं छोटी छोटी लोग पॉपलेशन है लोग वहीं अपना कंजम्शन कर रहे हैं वहीं अपना उगा रहे हैं खेती को कर रहे हैं वहीं अपना खापी रहे हैं खुदी से ही अपने माली जैग घर में गर में कोई भी चीज़ बनानी हुई वो खुद से ही बना लिया घर का कुछ भी निर्माण करना हुआ वो खुद से ही बना लिया आज ऐसा तो है नहीं कि जैसे कि अब होता है कि हमने एक बहुत बड़े बिल्डर को बोल दिया फिर उसके बाद उसके नीचे कुछ levers work कर रहे हैं फिर उसमें levers के अंडर में भी कुछ छोटे levers काम कर रहे हैं इस तरहे का तो बटवर है नहीं आप तो इसलिए उस समय society इतनी ज़्यादा बटी हुई नहीं थी जतनी ज़्यादा differences आज आ चुकी है modern society में इसलिए हम modern society में देख सकते हैं modern society को इसलिए organic society बोलते हैं और जो primitive society यानि कि पहले की society है उसको हम mechanical solidarity में देख सकते हैं society नहीं होगा organic solidarity होगा यहां कुछ mistake है यहां पर organic solidarity होना चाहिए ठीक है typing mistake है यह mechanical solidarity जैसे कि आप नाम से समझ सकते हैं mechanical जैसे कि एक machine है machine अपना काम करते जा रही है करते जा रही है करते जा रही है उसमें उसके लिए अलग से कोई effort डालने की जरूरत नहीं है वो अपने आपी चीजें होती जा रही है ठीक है तो और organic society में जो की हमें एक advanced society में देखने को मिलती है जो पहले की society होती थी primitive society में कुछ likeness देखने को मिलती है individual consciousness मतलब कि लोग अपने तक ही अपने बारे में ही सोच रही होते हैं ठीक है मतलब कि जैसे कि अपने बारे में सोच रहे होते हैं कि जैसे अपना खुद का ही कंजम्चन हो रहा है अपना खुद का ही production हो रहा है इस तरह से एक small population में होता है ऐसा ठीक है traditional society होआ करती थी homogenesis यानि कि लोग एक जैसे हैं similar value similar beliefs जिनके हैं ठीक है लोगों का सोचना लोगों का उसके बारे में कुछ भी विचार हो वो सब सेम है ठीक है उधर homogenity होती थी और low division of labor ऐसा पहले पुरानी societies में हुआ करता था ठीक है यानि कि division of labor का कम अटवारा होता था और repressive law और repressive law जैसे कि कुछ किसी ने कोई अगर माली चे क्राइम किया तो उसके लिए उसको सजा देकर society में फिर से मिला लिया जाए यानि कि social solidarity society की solidarity को खतम ना कर सके इसलिए उसको फिर से मिलाने की कोशिस की जाएगी repressive law और ancient society में क्या होता है organic solidarity होती है differences होते हैं बहुत सारे आप देख सकते हैं बहुत सारे अलग अलग तरहें की लोग हैं अलग अलग तरहें की industries हैं अलग अलग तरहें की उनकी काम है है न और interdependence लोगों की बहुत ज़्यादा interdependency भी हो चुकी है जैसे कि हमारे घर में अगर बिजली आ रही है तो हम उसके लिए पूर्य टोटली interdependence है किसी और पर हमारे घर में अगर खाना बन रहा है तो हम उसके लिए भी totally depend है क्योंकि उसके लिए सबजी कोई और उगा रहा है फिर सबजी कोई और बेच रहा है फिर खाना कोई और बना रहा है तो इस तरह से हम totally interdependence हैं इस समय ancient society sorry modern societies में यहाँ पर modern society होगा ठीक है modern society में यह ऐसा modern society में modern society में ओके और heterogeneity होती है लोग एक जैसे नहीं होते हैं हाई division of labor काम का बहुत ज्यादा बटवारा बटवा हुए क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं अलग अलग variety की चीज़ें आ चुकी हैं तो काम के उस हर एक काम के लिए अलग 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 लोग भी है इसमें restitutive laws भी है कुछ जिनके लिए कुछ law बने हुए है जिसमें punishment भी है laws है regulations है ठीक है और अब देखते हैं आगे पढ़ाता है कि division of labor को social act आखिर कैसे कहा है तो division of labor को social act ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि जो social fact ऐसे समझ सकते हैं कि division of labor हमें हर जगे देखने को मिलता है कोई ऐसा तो है नहीं कि हमें सिर्फ इसी society मिल रहा है यह universal हमें हर जगे देखने को मिलेगा चाहें वो family हो marriage हो religion हो हर जगे everywhere यह exist करता है इसके लिए कुछ अलग से अपर डालने की जरूरत नहीं है कि division of labor को अलग से कुछ करने की जरूरत है यह खुद से ही evolve होता है integrate people because of interdependence लोगों को एक साथ बनाए रखता है क्योंकि लोगों की निर्भरता भी एक दूसरे पर है abnormal form of DOL division of labor की abnormal form के बारे में बात की है अब देख सकते हैं यहां पर हमने बात की थी कि टर्खाइम ने division of labor को social fact कैसे कहा था और यहां पर दिया गया है कि abnormal form abnormal मतलब की जो चीज नॉर्मल नहीं हो ठीक है टीवी नॉर्फ लेवर की जो form जो है normal नहीं है उसके बारे में बात की है जैसे कैसे कह सकते हैं हम लोग पहला पॉइंट है एनॉमिक एक important word आ जाता है डर्खाइम की थियोरी में तो एनॉमिक आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे कि एक coaching institute है या कोई college school है तो वहां पर एक teacher है उसका work है पढ़ाना ठीक है लेकिन एनॉमिक जो non follow नहीं कर रहा है वो वो क्या कर रहा है कि वो पढ़ाने के अलावा हो सकता है वो रील्स देख रहा है हो सकता हूँ वहां से बैट कर बाते कर रहा हो तो वो अपना काम नहीं कर रहा है तो उस समय क्या हो रहा है कि वो teacher एनॉमिक एनॉमिक हो रहा है यानि कि norms को follow नहीं कर रहा है तो इसलिए ये एक abnormal form हो जाती है division of flavor की inadequate organization over burdening someone कोई पी institute को चलाने के लिए वहां बहुत सारे worker की जरुवत पड़ेगी घरीजर, वहां पर एक piece collect करने वाले जो recipient होते हैं उनकी जरुत पड़े बहुत साही लोगों की जरुत पड़ेगी ठीक है लेकिन अब वहां पर बहुत सारे teachers की जरुवत है, पर क्या हुआ कि किसी ने कह दिया कि नई ठीक है हम एक ही सब्जक्ट से एक ही teacher को तीन सब्जक्ट दे देंगे और वही एक बढ़ा लेगा तो क्या यह और वर्डनिंग नहीं हो गई तो उसमें क्या होगा कि वो एक teacher उस अपने एक सब्जक्ट को नहीं बढ़ा सकता है बलकि वो उन तीन सब्जेक्ट पर भी फोकस नहीं कर पाएगा क्योंकि उस पर बहुत ज़्यादा ओर बर्डन हो गया तो ये एबनोवा फॉर्म ओफ डिविना फ्लेवर हो गई और नेक्स्ट क्या है पोस्ट डियो एल कास्ट सिस्टम में जैसे कि हम देख सकते हैं पहले के कास्ट सिस्टम में जैसे छत्रिया, वैश्या, ब्रहम्मिन, शूद्रा इन सबी को अपने अपने काम का बटवारा दिया गया था लेकिन माली जे एक छत्रिया है और वो हो सकता है आज के समय में मैं बात कर रही हूँ, एक छत्रिय को अपने जो कास्ट सिस्टम के अकॉर्डिंग काम का बटवारा दिया गया है, उसको ना करके उसे मान लीचे, एक बिजनिसमेन बनना है, यानि कि वैश्य का जो काम होता है, बिजनिसमेन वैपार करना है, ठीक है, लेकिन उ सिस्टम कहता है, जो पहले वर्णा सिस्टम हुआ करता था, वो कहता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो वो एक उसको फिर भी मजबूरी में आके, अपने उस काम को छोड़ कर जो से बिजनिस करना था, वो छोड़ कर उसे उसे एक आर्मी या मिलिटरी में ही जॉइन करना पड़े, तो इसको कह सकते हैं, हम लोग फोर्च डी ओ, यानि कि जब जस्ती जो काम कराया जा रहा है, अब समझ लेते हैं, कि इस टॉपिक में कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड दिये गए हैं, जो कि डर्खायम के हैं, और इन कीवर्ड को हम लोग याद करके, माइंड में जब पेपर में कुछेंस आते हैं, तो वो छोटी-छोटी कीवर्ड दिखते हैं, उस पेपर में जो कुछें होता है, अगर ये दिखते हैं, तो वहाँ हम लगा सकते हैं, अपने टिक, इमाइल रखाने पर, पर फिर भी पूरा कुछें तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको, इंपोर्टन की वर्ट में देख लेते हैं, क्या क्या है, मेकेनिकल सॉलिडारिटी, जो हमने पढ़ा था, कि एक जैसी जहां पर सोसाइटी है, वहां पर मेकेनिकल सॉलिडारिटी होगी, औरगेनिक सॉलिडारिटी, सोसाइटी, एस विजन रेस, जो खुल से ही वाल्व हो सोसाइटी डिवीजन ओफ लेवर को एज फैक्ट फैक्ट बोला है हेट्रोजेनल सोसाइटी होमोजेनल सोसाइटी कलेक्टिब कॉइशनल तो यह की पॉइंट थी डखायें के इस टॉपिक के टॉपिक अगर आपको थोड़ा बहुत भी कहीं भी डाउट लगाओ प्लीज आप कॉमेंट सेक्षन में बताईए मुझे मैं उस चीज को दुबारा से बताने की कोशिस करूँगी और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं थैंक यू